क्रूर किस्म का व्यक्ति नेहरू, वो अकल का तो क्रूर था, शक्ल से भी बहुत क्रूर था, जिसने यहाँ के महाराजा को एक षड्यंत्र के तहत वनवास रहने को मुंबई में मजबूर किया। शेख अब्दुल्ला के नेतृत्व में जो रेडियो कश्मीर था, वहाँ से गाने रिले रिले हुए और जो स्टेट फ्लैग था वो भी लहराता रहा। जय सिया राम। मैं advocate Raman Pradeep, chief spokesperson BJP district Doda. मैं सभी जे एंड के के निवासियों को तथा गिलगित बाल्टिस्तान अक्साई चीन के निवासियों को बधाई देता हूं कि आज ये जो न्याय महाराजा के साथ महाराजा को मिला, वो सत्तर साल के बाद मिला। आपने देखा जिन लोगों ने षड्यंत्र स्टेट में रचे, जिन्होंने यहाँ पे हुकूमतें की, उनके नाम पे कैसे छुट्टी जो रखी गई। बहुत लड़ाई लड़के इसका जो श्रेय जो है युवा राजपूत सभा को भी जाता है, वो भी इस लड़ाई के भागीदारी बने और भारतीय जनता पार्टी तथा नरेंद्र भाई मोदी के एफर्ट्स से आज ये छुट्टी जो है पूरे जे एंड के में डिक्लेयर हुई है, जिसकी नोटिफिकेशन हाल ही में lieutenant governor J and K state ने निकाली। भाइयों, महाराजा का जीवन जो है एक कठिनाइयों से भरा रहा और उस समय के जो नेहरू, जो भारत के प्रधानमंत्री रहे, उन्होंने शेख अब्दुल्ला, जिसको महाराजा ने डिटेंशन में रखा था, शेख अब्दुल्ला ने क्विट कश्मीर मूवमेंट चला के महाराजा के खिलाफ एक बहुत बड़ी बगावत चलाई थी। उसी विषय में उसको जो है कारागार में डाल रखा। नेहरू के साथ मिलके तथा उस समय के जो ब्रिटिशर कुछ उच्च पदवी पे थे, उन्होंने पाकिस्तान से मिलके यहाँ पे कबाइलों का अटैक करवाया, जिससे महाराजा श्रीनगर से भागने पे मजबूर होके जम्मू में शरण ली। लेकिन मात्र हिंदुस्तान की आज़ादी के अठहत्तर दिन के बाद नेहरू ने भी महाराजा के खिलाफ साजिश रची और महाराजा को यहाँ से तड़ी पार करके मुंबई में रहने को मजबूर किया और ता मृत्यु तक महाराजा कभी भी इस स्टेट में नहीं आए, न ही कभी उन्होंने किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन से या किसी भी व्यक्ति से यहाँ पे कोई षड्यंत्र रचा। मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि नेहरू और आ, शेख अब्दुल्ला ने ऐसी साजिश रच रच के महाराजा को यहाँ पूरा जो उनके पूर्वजों ने जे एंड के स्टेट को खरीदा था अंग्रेज़ों से, उस स्टेट से भी उनको भगा के बम्बई में रहने को मजबूर कर दिया। उसके बाद यहाँ जम्मू प्रोविंस के लोगों ने काफ़ी लड़ाई लड़ी, दो तीन बार महाराजा को लाने की कोशिश की, लेकिन हर बार जो है शेख अब्दुल्ला के हुकूमत में जब कभी भी कोई एजिटेशन लाने की शुरू हुई, उस एजिटेशन को क्रश किया। एक बार नेहरू का विजिट प्राइम मिनिस्टर बन के जम्मू में परेड ग्राउंड में आए तो पूरे जम्मू में उसका स्वागत काले झंडों से किया। लेकिन उस समय की पुलिस जो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के इशारों पे काम करती थी, उन्होंने एजिट जो भी व्यक्ति एजिटेशन में थे उनको लाठीचार्ज करके मार पीट के कईयों को बंदी बनाया, कईयों को कारागार में डाला और पूरे जो एजिटेशन को वो विफल कर दिया। उसके बाद पंडित प्रेमनाथ डोगरा प्रजा परिषद के जो नेता थे, उन्होंने भी इस महाराजा को लाने की भरपूर कोशिश की। महाराजा की मृत्यु हुई। मृत्यु के खबर जो पूरे ऑल इंडिया रेडियो से अनाउंस हुई, पूरे जम्मू कश्मीर में एक आक्रोश का माहौल था कि उनकी अस्थियां जो हैं तवी नदी में प्रभावित की जाएं। लेकिन उस समय यहाँ की ऐसी क्रूर सरकार शेख अब्दुल्ला के नेतृत्व में जो रेडियो कश्मीर था, वहाँ से गाने रिले रिले हुए और जो स्टेट फ्लैग था वो भी लहराता रहा। मेरा कहने का मतलब है कि कितनी बड़ी साजिश, एक क्रूर किस्म का व्यक्ति नेहरू, वो अकल का तो क्रूर था, शक्ल से भी बहुत क्रूर था, जिसने यहाँ के महाराजा को एक षड्यंत्र के तहत वनवास रहने को मुंबई में मजबूर किया। Maharaja Hari Singh ने एक बार सरदार वल्लभ भाई पटेल से जब वो दिल्ली में डिनर कर रहे थे तो उन्होंने एक प्रश्न पूछा महाराजा ने कि महाराजा, हैदराबाद के रज़ाकार्स, वो जो निज़ाम्स थे, उनको जो है हैदराबाद का विलय करके भी उनको जो है उच्च पदवी पे रखा गया, तो मेरे साथ ये ऐसा षड्यंत्र क्यों रचा गया? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का ये जवाब था कि महाराजा, कभी-कभी देश के लिए अपने आप को भी सेक्रीफाइस करना पड़ता है। मेरे साथियों, आज बड़ा खुशी का दिन है। पूरे जम्मू में, जम्मू कश्मीर में एक उत्साह का माहौल है और महाराजा के नाम पे आज 70 साल के बाद जो न्याय मिला, उस न्याय को जिंदा रखने के लिए यहाँ पे एक छुट्टी का, छुट्टी की घोषणा की। मेरा सबसे यही निवेदन है कि हम हर वर्ष महाराजा की जो जन्मतिथि है इसी प्रकार मनाते रहें। धन्यवाद।